आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू गोभी की बहुत ही सिंपल वाली सब्ज़ी। सूखी सब्ज़ी बनाएंगे और इसको बनाने में आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। टिफ़िन के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। वीडियो देखिए, उसके बाद लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। तो पैन गरम करेंगे। मैंने सब्जियां पहले से काट के रखी है। तो पैन में ना दो चम्मच तेल गरम करेंगे। ज़्यादा तेल इसमें नहीं डालना है, सिर्फ दो चम्मच तेल में ही सब्ज़ी बन जाती है। आँच को यहाँ थोड़ा सा बढ़ा दें, तेल को अच्छे से गर्म होने दें। तेल जैसे ही गर्म होता है ना, उसके बाद आँच को थोड़ा सा कम कर दें। उसके बाद उसमें जीरा डालेंगे। जीरा जैसे ही पकता है इसमें हम आलू डालेंगे। फ़ौरन में मैंने सिर्फ जीरा डाला है और कुछ भी नहीं डाला है। तो यहाँ पर काटा हुआ आलू डालेंगे और गोभी डालेंगे। तो जब आप इस सब्ज़ी को बनाते हैं ना, तो इसको हम जल्दी में बना रहे हैं, टिफ़िन के लिए बना रहे हैं। और जब कम टाइम हो सब्ज़ी बनाने में, तो उस टाइम में आप सब्ज़ी को ना छोटे छोटे पीसेस में काटें। जैसे आलू है तो आलू को मैंने बिल्कुल पतला करके काटा है, गोभी को मैंने बहुत ही छोटे छोटे में काटे हैं। अब इसको ढक के पाँच मिनट के लिए पका देंगे। बार बार नहीं चलाना है, इसको ढक दें, आँच को धीमी कर दें, इसको पकने दें। पाँच मिनट बाद जब आप इसको चेक करेंगे तो सब्ज़ी हमारी फोर्टी से थर्टी परसेंट तक पक जाता है। तो इसको बीच में एक बार फिर से चला देंगे। सब्ज़ी हमारी कढ़ाई में क्यों चिपक जाती है, यहाँ पर मैं ये बता रही हूँ। जब आप कढ़ाई में तेल डालते हैं ना, तो उसको ठीक से गर्म होने दें। कढ़ाई में जब तेल ठीक से गर्म नहीं होता है, उसी में सब्ज़ी चिपकता है। आगे से आप इस बात का ध्यान रखें, तेल को ठीक से गर्म होने दें। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और मिर्ची पाउडर डालेंगे। यहाँ पर ज़्यादा मसाला नहीं डालना है, मतलब धनिया वगैरह नहीं डालना है, सिर्फ हल्दी और मिर्ची हम डालेंगे। और इसको एक मिनट के लिए अच्छे से चला लेंगे। मसाले को सब्ज़ी में ठीक से मिला लें। यहाँ पर देखिए मैं कैसे मिला रही हूँ। आँच को यहाँ मीडियम पर रखा है। फिर से इसको हम ढक देंगे और इसको दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। इससे जो मसाले हैं वो सब्ज़ी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। दो मिनट ही पकाना है और इसके बाद इसको हम फिर से एक बार चेक करेंगे। मैं जिस चीज़ को जिस टाइम में डाल रही हूँ ना, आप उसी हिसाब से डालिएगा, आपका सब्ज़ी सही बनेगा। इसके बाद यहाँ पर हम नमक डालेंगे। हमने अभी तक नमक नहीं डाला है सब्ज़ी में, तो यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल दें। सब्ज़ी हमारी एट्टी परसेंट तक लगभग पक जाता है। डाल दूँगी और इसको अच्छे से फिर से मिला देंगे। सब्ज़ी को ठीक से चला दें और अब हमारी सब्ज़ी को सिर्फ पकाना है। अपने चूल्हे का हीट कम कर दें और सब्ज़ी को आराम से पकने दें। बीच बीच में इसको चलाते रहें, आप सब्ज़ी को चेक करते रहें सब्ज़ी हमारी पके कि नहीं। अगर सब्ज़ी पक गया है तो यहीं पर आपका सब्ज़ी बन के तैयार है। अगर सब्ज़ी नहीं पका है तो उसको थोड़ी देर के लिए और ढक कर पका लें। तो मैं इसको ढक दूँगी, पाँच मिनट और पकाऊंगी, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर जब हम चेक करेंगे तो हमारा आलू, अभी मैं आपको चेक करके बताती हूँ आलू पका के नहीं। तो ऐसे आलू को तोड़ कर देखें, गोभी तो अच्छे से पक गया है। जब आप ऐसे आलू को तोड़ेंगे तो आलू आराम से टूट जाएगा। इसका मतलब हमारा जो सब्ज़ी है वो बन गया है। तो इसको और नहीं पकाना है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा धनिया का पत्ता डालना है। इस सब्ज़ी में ना इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। तो धनिया का पत्ता थोड़ा ज़्यादा करके यहाँ पर डालें।
और इसके बाद सब्जी को ढकना नहीं है, सब्जी को बिना ढके हुए दो मिनट के लिए पकाना है। आप अपने चूल्हे का हीट थोड़ा बढ़ा दें और सब्जी को चलाते हुए दो मिनट के लिए पका लें, जिससे जो धनिया पत्ता है वो सब्जी में अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ पर हाई मीडियम पर दो मिनट के लिए सब्जी को आपको चलाते हुए पकाना है। सब्जी का स्वाद इससे भी बढ़ता है। तो आप देखेंगे दो मिनट बाद हमारा सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है, खुशबू भी बहुत ही अच्छा आ गया है धनिया पत्ता का। बस इसको और नहीं पकाना है। तो इस सब्जी को बनाने में आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो जब तेल गर्म होता है तो उसको ठीक से गर्म होने दें, नहीं तो आपकी सब्जी चिपकने लगेगी। और नमक आपको थोड़ी देर बाद डालना है। सब्जी को पहले अच्छे से भून लेना है, उसके बाद नमक डालना है। आपका सब्जी बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। बस गैस को बंद कर दें, सब्जी हमारी बन के तैयार है। तो यहाँ पर मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इस सब्जी को तो ऐसे आप टिफ़िन में खा सकते हैं, दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, रोटी पराठे पूरी किसी के भी साथ खा सकते हैं। और जो सीजनल गोभी होता है उसका स्वाद तो वैसे ही बहुत बढ़िया आता है। तो आप एक बार इस बार मेरे तरीके से सब्जी को ट्राई कीजिएगा। बहुत ही झटपट बन जाने वाली सब्जी है। इसको बनाने में आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेगा, अगर काटने का भी टाइम जोड़ेंगे तो, नहीं तो पंद्रह मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। तो अगर आपको मेरा बनाने का तरीका पसंद आता है, वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।